Hello everyone, welcome back to my channel wake up. और आज हम बात करेंगे फंडामेंटल राइट्स में, जहाँ पर हमने इनकम्प्लीट छोड़ा था लास्ट क्लास में। लास्ट क्लास में हमने आर्टिकल 28 तक कवर किया हुआ था। आर्टिकल 28 कहाँ से शुरू हुआ था? 25, 26, 27 एंड 28, जो कि डील करते हैं हमारे right to freedom of religion से, धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार से। आज हम इसके आगे के आर्टिकल्स की बात करेंगे। तो इसके आगे के आर्टिकल्स की जब हम बात करेंगे तो इसमें आएगा हमारा आर्टिकल नंबर 29 और 30। आर्टिकल नंबर 29 और 30 ये दोनों पार्ट हैं किसका? तो ये दोनों पार्ट है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स के। कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स के ये पार्ट हैं, जिसमें आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 की हम बात करेंगे आज। दो ही आर्टिकल इसके अंदर आते हैं और ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, तो इनको हम लाइन से कवर करेंगे आज के इस क्लास में। तो सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल 29 की। आर्टिकल 29, आर्टिकल 29 क्या है? अच्छा, पहले ये समझ लो कि ये जो कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स हैं ये दोनों ही हमारे माइनॉरिटीज़ से डील करते हैं, ठीक है। ये दोनों ही आर्टिकल्स हमारे माइनॉरिटीज़ से डील करते हैं। माइनॉरिटीज़ क्या होती हैं? जो हमारे देश के अंदर अल्पसंख्यक लोग होते हैं, हिंदी में इसको बोलते हैं अल्पसंख्यक। अल्पसंख्यक वर्ग जो होता है हमारे देश में, ये कौन होते हैं? तो ये वो लोग होते हैं जिनकी संख्या हमारे देश में बहुत कम होती है, उन्हें हम बोलते हैं अल्पसंख्यक, माइनॉरिटीज़, ठीक है। तो ये दोनों ही 29 आर्टिकल और आर्टिकल 30 ये दोनों डील करेंगे हमारे अल्पसंख्यकों से, माइनॉरिटीज़ से, और अंडर आते हैं कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स के। तो शुरू करते हैं आर्टिकल 29 से। आर्टिकल 29 क्या बोलता है? तो आर्टिकल 29 में लिखा हुआ है protection of interest of minorities, मतलब जो हमारे देश में अल्पसंख्यक लोग हैं उनके इंटरेस्ट की प्रोटेक्शन करना, उनके लिए प्रोटेक्शन का, सुरक्षा का अधिकार है एक तरह से। इसको मैं जो बोलूँगी वो आप नोट डाउन कर लेना, जैसा मैंने लास्ट क्लास में बोला था कि ये जितना भी मैं बोल रही हूँ इसको आप नोट डाउन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, समझने में आपको हेल्प करेगा। 29 बात करता है हमारे देश के अंदर जो भी माइनॉरिटीज़ हैं उनके इंटरेस्ट की प्रोटेक्शन का। मीन्स क्या हुआ कि भारत के अंदर हर व्यक्ति को ये अधिकार होता है, इंडिया के अंदर हर एक पर्सन को, हर एक व्यक्ति को ये अधिकार होता है कि वह किसी भी भाषा में बोल सकता है, कोई भी भाषा वो यूज़ कर सकता है, उसे कोई मना नहीं करेगा।
और जो भी उसका कल्चर है, जो भी उसकी संस्कृति है, उसे वो बचा के रख सकता है। बचा के रख सकता है इन द सेंस ये है कि अगर कोई उसे मना करता है यूज़ करने को तो वो उससे कह सकता है कि ये मेरी भाषा है, मैं यूज़ करूँगा, अपने कल्चर की प्रोटेक्शन कर सकता है। और अगर कोई उसको परेशान करता है या उसके कल्चर को छोड़ने की बात करता है कि अपना ये कल्चर छोड़ दो, अपनी संस्कृति छोड़ दो, इस भाषा का यूज़ ना करो, तो वो सीधे कहाँ जा सकता है? तो सीधे वो जा सकता है सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, ये मैंने आपको पहले भी बताया कि जब फंडामेंटल राइट्स की बात होगी तो हमें देखने की ज़रूरत नहीं है कि हम किस डिस्ट्रिक्ट में हैं तो हम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाएंगे या फिर हम स्टेट के अंदर हाई कोर्ट में जाएंगे, हम सीधे सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो अगर कोई आपके कल्चर को छोड़ने की बात करता है, कोई आपकी भाषा को छोड़ने की बात करता है, आपको परेशान करता है, माइनॉरिटीज़ के लिए बात हो रही है सिर्फ ये, तो वहाँ पर आप सीधे सुप्रीम कोर्ट से हेल्प ले सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ये है आर्टिकल 29, नोट डाउन कर लेना। नेक्स्ट है हमारा आर्टिकल नंबर 30। जब आर्टिकल 30 की बात होती है तो ये है right of minorities to establish and administer educational institutions. इसमें क्या है कि अल्पसंख्यक जो लोग हैं हमारे देश में, ये माइनॉरिटीज़ अल्पसंख्यक क्या होते हैं? अल्पसंख्यक मैंने बताया था अभी कि जिनकी संख्या हमारे देश में बहुत कम होती है वो होते हैं माइनॉरिटीज़, अल्पसंख्यक। तो इस आर्टिकल 30 के अंदर माइनॉरिटीज़ को ये राइट दिया गया है कि वो अपने बच्चों के लिए कैसे भी स्कूल, कैसे भी स्कूल अपने बच्चों के लिए स्कूल्स बनवा सकते हैं, कॉलेज बना सकते हैं, इंस्टीट्यूशंस बना सकते हैं। ये माइनॉरिटीज़ को राइट दिया गया है कि वो अपने हिसाब से, जैसा उनका कल्चर है, जैसी उनकी पढ़ाई है, उस हिसाब से स्कूल हुआ, कॉलेज हुआ और इंस्टीट्यूशंस हुआ बनवा सकते हैं अपने बच्चों के लिए। That is article 30, exam से पूछा जाता है 30 आर्टिकल, ठीक है। अब यहाँ पर जो एक वर्ड का यूज़ हुआ है that is minorities. Minorities के बारे में आप एक फैक्ट याद कर लो, माइनॉरिटीज़ अल्पसंख्यक, इसके बारे में ये फैक्ट आप नोट डाउन कर लो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर माइनॉरिटी शब्द को कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है कि कौन माइनॉरिटीज़ होंगी, माइनॉरिटीज़ में कौन-कौन आएगा, ये हमारे संविधान में, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर भी नहीं बताया गया है, इसको आप नोट कर लेना। ऐसे ही मैंने एक शब्द आपको और बताया था, याद है आपको? आ, दो तीन क्लास पहले की क्लास है यही पॉलिटी की, उसमें मैंने आपको बताया था जब हम बात कर रहे थे आर्टिकल 17 की, ये हर एग्ज़ाम में बहुत बार पूछा गया आर्टिकल है, सबसे ज़्यादा यही पूछते हैं। आर्टिकल 17 क्या है मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ।
राइट अगेंस्ट अनटचेबिलिटी है, ठीक है, अस्पृश्यता का अंत है, ठीक है। तो अनटचेबिलिटी वर्ड को भी कहीं पर भी डिफाइन नहीं किया गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है, याद होगा आपको। जैसे कि ये था अनटचेबिलिटी, इसको कहीं डिफाइन नहीं किया गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, वैसे ही माइनॉरिटीज वर्ड को भी कहीं पर डिफाइन नहीं किया गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। इन दोनों को आप नोट डाउन कर लेना। ये था हमारा आर्टिकल नंबर 29 और 30। अब इसके बाद वाली क्लास में हम पढ़ेंगे आर्टिकल 31, जो कि अब आर्टिकल नहीं है, ठीक है, ये आर्टिकल नहीं है अब, इस ये आर्टिकल 31 है ही नहीं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अब। ये हमारा राइट टू प्रॉपर्टी है, ठीक है। ये कैसे हटा, इसको क्यों हटाया गया, इसके बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए thank you for watching the video, और पहले वाले वीडियोस को कवर कर लेना। Okay, thank you.